जब बड़े साही को पता चला कि कुशमाला ने लोगों को दवा बांटी है तो वह कुशमाला से पूछता है कि उसने यह सब करने से पहले हमारी अनुमति क्यों नहीं ली। कुशमाला द्वारा अनुषा की जान लेने की कोशिश की गई है, जिससे यह सवाल उठता है कि क्या वह सजा से बच जाएगी। जब सरफराज देखता है कि दवा खराब हो गई है तो उसे लगता है कि यह बहुत बड़ा धोखा है कि कुशमाला ने उसे इतना बड़ा धोखा दिया, जबकि यह कहीं नहीं लिखा था कि वह दवा खराब कर देगी। सरफराज कुशमाला से कहता है कि वह ड्रग को बचाने की कोशिश करेगा, लेकिन कुशमाला ऐसा नहीं करती कि बातों पर ध्यान नहीं देता। अगर कुशमाला कुछ और करने की कोशिश करेगी तो वह सभी को प्रभावित कर लेगी। फिर सरफराज उन दोनों को देखता है और सभी को कुशमाला के बारे में बताने की तैयारी करता है। जब कुशमाला चिकित्सा के बारे में बात करती है तो वह बताती है कि यह कोई आम घर नहीं, बल्कि एक खास जगह है। वह सवाल करती है कि यह कैसे संभव है कि किसी ने उसे लोक भेजा है, जिस पर कुशमाला कहती है कि उसने खुद उसे लोक भेजा है।